आज हम लोग NCERT की कक्षा 10 के लिए हिंदी द्वितीय भाषा की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग दो में गद्य खंड के पहले पाठ बड़े भाई साहब पर चर्चा करेंगे। बड़े भाई साहब कहानी प्रेमचंद द्वारा लिखी गई है। 31 जुलाई 1880 को बनारस के करीब लम्ही गाँव में जन्मे धनपत राय ने उर्दू में नवाब राय और हिंदी में प्रेमचंद नाम से लेखन कार्य किया। निजी व्यवहार और पत्राचार धनपत राय नाम से ही करते रहे। उर्दू में प्रकाशित पहली कहानी संग्रह सोजे वतन अंग्रेज़ी सरकार ने जब्त कर लिया। आजीविका के लिए स्कूल मास्टरी, इंस्पेक्टरी, मैनेजरी करने के अलावा इन्होंने हंस और माधुरी जैसी प्रमुख पत्रिकाओं का संपादन भी किया। कुछ समय बंबई, यानी आज की मुंबई की फ़िल्म नगरी में भी बिताया, लेकिन वो उन्हें रास नहीं आई। यद्यपि उनकी कई कृतियों पर यादगार फ़िल्में बनी। आम आदमी के दुख दर्द के बेजोड़ चितेरे प्रेमचंद को उनके जीवन काल में ही कथा सम्राट, उपन्यास सम्राट कहा जाने लगा था। उन्होंने हिंदी कथा लेखन की परिपाटी पूरी तरह बदल डाली थी। अपनी रचनाओं में उन्होंने उन लोगों को प्रमुख पात्र बनाकर साहित्य में जगह दी, जिन्हें जीवन और जगत में केवल प्रताड़ना और लांछन ही मिले थे। 8 अक्टूबर 1936 में उनका देहावसान हुआ। प्रेमचंद ने जितनी भी कहानियाँ लिखी, वे सब मानसरोवर शीर्षक से आठ खंडों में संकलित हैं। उनके प्रमुख उपन्यास हैं गोदान, गबन, प्रेमाश्रम, सेवा सदन, निर्मला, कर्मभूमि, रंगभूमि, कायाकल्प, प्रतिज्ञा और मंगलसूत्र, जो कि अपूर्ण रह गई, लेकिन बाद में उनके पुत्र ने इसे पूरा किया। बड़े भाई साहब कहानी दो भाइयों के माध्यम से औपनिवेशिक शिक्षा व्यवस्था की कमियों को उजागर करती है। मैं शैली में लिखी गई ये कहानी है तो छोटे भाई की दास्तान, पर इस शिक्षा व्यवस्था में शामिल कोई भी व्यक्ति छोटा भाई हो सकता है। दोनों भाई बाहर एक छात्रावास में रहते हैं। बड़े भाई की उम्र चौदह वर्ष है, वहीं छोटे भाई की उम्र नौ वर्ष है। कहानी की शुरुआत में उनकी कक्षाओं का अंतर सिर्फ़ तीन दर्जे का है। बड़े भाई जिम्मेदार और मेहनती हैं।
उन पर अपने छोटे भाई को पढ़ाने की भी ज़िम्मेदारी है। छोटे भाई का मन खेल कूद में ज़्यादा लगता है और पढ़ाई में कम, परंतु हर वर्ष परिणाम आने के बाद बड़े भाई फेल हो जाते हैं और छोटा भाई कक्षा में प्रथम। ऐसे में बड़े भाई साहब का सीख और उपदेश देने का अधिकार भी धीरे धीरे कम हो जाता है और अंततः एक दिन बड़े भाई साहब खुलकर अपने दिल का दर्द छोटे भाई को बताते हैं और कहते हैं कि खेलने का मन तो मेरा भी करता है, पर क्या करूँ, मेरे ऊपर तुम्हारी भी तो ज़िम्मेदारी है। और इस तरह से कहानी अंत होती है, पतंग के पीछे दोनों भाइयों के भागने से। आइए अब हम इस कहानी की विशेषताओं के बारे में जानें।
नमस्कार। आज हम लोग NCERT की कक्षा 10 के लिए हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग दो के गद्य खंड में सम्मिलित पहले पाठ बड़े भाई साहब पर चर्चा करेंगे। आप सभी को पता होगा कि स्पर्श पाठ्य पुस्तक उन हिंदी के छात्रों के लिए है जो हिंदी को द्वितीय भाषा के रूप में पढ़ते हैं। हमारे साथ इस कहानी पर चर्चा करने के लिए डॉक्टर नीलकंठ कुमार मौजूद हैं।
नमस्कार।
डॉक्टर नीलकंठ सीआईटी में हिंदी के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। डॉक्टर नीलकंठ, पाठ्यक्रम की दृष्टि से देखें तो ऐसा क्यों है कि लगभग शिक्षा के हर स्तर पर प्रेमचंद की कहानियाँ पढ़ाई जाती हैं, इसको आप कैसे देखते हैं?
आपने बहुत विस्तार से प्रेमचंद के बारे में और उनकी कहानी बड़े भाई साहब के बारे में जानकारी दी और बहुत संजीदगी से दी गई यह जानकारी काफ़ी कुछ कह जाती है। प्रेमचंद को मैं सिर्फ साहित्यकार नहीं मानता, साहित्यकार तो हैं ही वो, लेकिन उससे बढ़कर वो भारतीय सभ्यता और संस्कृति की आत्मा है। अगर भारतीय सभ्यता और संस्कृति को आप समझना चाहते हैं तो मुझे लगता है प्रेमचंद को छोड़कर नहीं समझ सकते। इसलिए प्रेमचंद अगर आप किसी भी हिंदी के पाठ्यक्रम को उठा लें तो वो पाठ्यक्रम प्रेमचंद के बगैर पूरा ही नहीं होता है। और यह बात सिर्फ हिंदी की नहीं है, आप अगर NCERT की पाठ्यपुस्तकों को ही उठा लें तो इन पाठ्यपुस्तकों में आप देखेंगे कि उर्दू, अंग्रेजी, हिंदी, इन तीनों भाषाओं में हर स्तर पर किसी न किसी रूप में प्रेमचंद मौजूद हैं। जैसे बड़े भाई साहब कहानी की हम बात कर रहे हैं तो अंग्रेजी में माय एल्डर ब्रदर नाम से ये कहानी मौजूद है। और उर्दू में प्रेमचंद की कहानी, उर्दू वाले तो बल्कि मैं ये कहूँ कि प्रेमचंद को अपना ही मानते हैं और उनकी सारी कहानियाँ या अधिकांश कहानियाँ पहले उर्दू में लिखी गईं और बाद में हिंदी में आईं। तो इसलिए हिंदी और उर्दू के तो प्रेमचंद हैं ही हैं, अंग्रेजी में भी प्रेमचंद को हम पढ़ते पढ़ाते हैं। तो इसलिए जो भाषा का पाठ्यक्रम है वो बगैर प्रेमचंद के कभी पूरा नहीं होता। ये तो है कि प्रेमचंद हमारी पाठ्यपुस्तकों में मौजूद हैं, लेकिन असल मसला ये है कि वो मौजूद क्यों हैं। आप देखेंगे कि प्रेमचंद अपने समय और समाज को तो अपनी रचनाओं में अभिव्यक्त करते ही करते हैं, लेकिन इसके साथ ही वो हमारा राष्ट्र, हमारा समाज, हमारा परिवार किस दिशा की ओर अग्रसर होगा, यह भी रचते हैं। कहने का मतलब ये कि समय को अभिव्यक्त करने के साथ-साथ भविष्य की एक कल्पना भी प्रेमचंद के यहाँ मौजूद है और वो कल्पना ऐसी है जो संवैधानिक लोकतंत्र से बड़ी है। ध्यान देने की बात यह है कि जो एक साहित्यकार होता है, साहित्यकार का लोकतंत्र संवैधानिक लोकतंत्र से बड़ा होता है और इसीलिए जो साहित्यकार की दुनिया है, साहित्यकार के जो रचे हुए पात्र हैं, उन पात्रों में जो हमारे समाज में मौजूद अंतिम व्यक्ति है, उस अंतिम व्यक्ति के दुख और दर्द का भी उल्लेख होता है। वह आखिर से आखिर व्यक्ति को संबोधित करते हैं और जहाँ कोई नहीं पहुँच सकता है, जहाँ हमारे नियम और कानून भी नहीं पहुँचते हैं, वहाँ एक साहित्यकार पहुँचता है। इसीलिए प्रेमचंद सिर्फ एक साहित्यकार नहीं है और प्रेमचंद ही नहीं, मैं कहता हूँ कि इस राष्ट्र के निर्माण की प्रक्रिया में बहुत सारे लोग शामिल रहे हैं, जैसे शंकराचार्य, जैसे गौतम बुद्ध, जैसे महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर। उसी श्रेणी में मैं प्रेमचंद, तुलसी, कबीर और निराला को भी मानता हूँ। और इसीलिए इस समाज को जिस दिशा में आगे बढ़ना है, उसको जानना है, समझना है, हमें अपने विद्यार्थियों को किस दिशा की ओर ले जाना है, यह तय करना है, तो हमें प्रेमचंद जैसे लोगों को पाठ्यक्रम में रखना ही होगा। प्रेमचंद को छोड़कर इसीलिए हमारा कोई हिंदी भाषा और साहित्य का पाठ्यक्रम पूरा नहीं हो सकता। आपको तो याद होगा अभय जी कि हम लोगों ने जब दसवीं कक्षा पास की थी तो उस समय हमें हमारे अभिभावक सलाह दिया करते थे कि प्रेमचंद पढ़ो।
अब जाकर हमें ये महसूस होता है कि वो क्यों कहते थे कि प्रेमचंद पढ़ो। प्रेमचंद पढ़ो मतलब कि संस्कारित हो, एक ऐसे संस्कार को लेकर आगे बढ़ो जिसके मूल में मानवीयता है, जिसके मूल में ईमानदारी है, जिसके मूल में दुख दर्द और संवेदना है। तो एक बेहतर इंसान बनने के लिए भी प्रेमचंद को पढ़ने के लिए कहा जाता था। इसीलिए मैं कहता हूँ कि प्रेमचंद के बगैर हमारा पाठ्यक्रम पूरा नहीं हो सकता है। और यही कारण है कि प्राथमिक स्तर से लेकर और एमए तक हर जगह आपको अलग-अलग रूप में प्रेमचंद पाठ्यक्रम में, पाठ्यपुस्तकों में मिल जाएँगे। बेशक उनको पढ़ने पढ़ाने का तरीका अलग जरूर है।
और शायद यही कारण है कि प्रेमचंद का जो मानवीय सरोकार है उनके साहित्य में, शायद यही कारण है कि उनकी कहानियाँ, उनके उपन्यास हिंदी की ज़्यादातर भाषाओं में अनुवादित हुई।
जी।
ये जो प्रेमचंद ने कहा कि साहित्य समाज का दर्पण है, तो इस परिप्रेक्ष्य में आप इस कहानी को बड़े भाई साहब को कैसे समझते हैं?
जी।
और वह एक दौर था जब भारतीय समाज काफ़ी उद्वेलित था,
हम्म, हम्म, हम्म।
इंडिपेंडेंस स्ट्रगल चल रहे थे, और जो कांग्रेस पार्टी जो वो जो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल चला रही थी, उसमें मुख्य भूमिका जिसकी थी, उसके अंदर भी कई तरह के डिबेट्स चल रहे थे, एक्सट्रीमिज्म का, नरमपंथी और गरमपंथी।
हम्म, हम्म।
तो ये जो उस समय का जो ये एक पूरा विमर्श था हमारे समाज में, जो आंदोलन था, उस परिप्रेक्ष्य में भी, और वह भी एक ऐसा भी समय है कि जब काफ़ी समय मैकाले का जो शिक्षा पद्धति थी जो अंग्रेजी सरकार ने लाई थी, उसके लाए हुए भी काफ़ी वर्ष हो गए थे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इन ये जो परिप्रेक्ष्य था उस समय का, तत्कालीन जो स्थिति थी, उस संदर्भ में इस कहानी को आप कैसे समझते हैं?
देखिए, साहित्य समाज का दर्पण होता है, ये तो प्रेमचंद का नज़रिया है ही। और इसके साथ-साथ प्रेमचंद ये भी कहा करते थे कि साहित्यकारों का काम पीछे-पीछे चलना नहीं है, वह मसाल दिखाते हुए समाज को आगे की ओर चलता है। मतलब सिर्फ समाज को अभिव्यक्त ही नहीं करता है, उसकी दशा और दिशा को तय करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका साहित्यकार निभाते हैं। तो ये बात तो थी ही, और इसीलिए आप देखें कि प्रेमचंद की तमाम रचनाओं में उनका समय आपको दिखाई पड़ेगा। प्रेमचंद अन्य रचनाकारों से संभवतः भिन्न इसलिए भी हैं क्योंकि उनके समय के और रचनाकार इतिहास की शवसाधना में लग गए। इतिहास की शवसाधना का मतलब ये कि ऐतिहासिक विषयों को उठाकर नाटक, कहानियां और उपन्यास लिखने लग गए। लेकिन प्रेमचंद ने अपने समय की चुनौती को स्वीकार किया और उस चुनौती को स्वीकार करते हुए इतिहास में जाने की बजाय उन्होंने अपने समय की चुनौतियों से दो-दो हाथ किया।
और इसीलिए प्रेमचंद की कहानियों में आप उनके समय की तमाम समस्याओं को देखेंगे, औपनिवेशिक शिक्षा व्यवस्था की समस्या भी देखेंगे, दुख, गरीबी, किसानी की समस्या और भारतीय समाज के जो भी द्वंद्व थे वो सब आपको वहाँ पर दिखाई पड़ेंगे। वही नहीं, जो आप देखें कि बड़े घर की बेटी एक कहानी है, तो परिवार संबंधों की सच्चाई, वो सब जो एक उस समय और उस समाज की अच्छाई बुराई थी, वो समग्र रूप में आपको प्रेमचंद की रचनाओं में दिखाई पड़ेगी। तो इसलिए भी प्रेमचंद महत्वपूर्ण रचनाकार हैं कि वो अपने समय को तो अभिव्यक्त करते ही हैं, समय के साथ साथ वो आगे की ओर भी देखते हैं, भविष्य की ओर भी संकेत करते चलते हैं। अब बड़े भाई साहब कहानी जो है, इसको अगर आप समझना चाहते हैं तो जो औपनिवेशिक शिक्षा व्यवस्था लाई गई, उसके साथ साथ हमारी जो प्राचीन पद्धति थी, थोड़ा उसकी ओर भी देखना होगा। हमारी जो पद्धति थी उसमें आकलन का यह ढर्रा नहीं था, आकलन का यह ढर्रा नहीं था। अलग तरह की परीक्षा पद्धति की परिकल्पना थी, जिसमें कोई भी कौशल सीखने के बाद, पूरी पढ़ाई लिखाई खत्म होने के बाद परिवेश में या आप कहें समाज में जाकर उसे अपने आप को साबित करना होता था। तो जो भी कौशल आपने सीखा, अंत में एक परीक्षा होती थी और जब गुरु कहता था कि सब कुछ ठीक है, आपने सीख लिया, और गुरु उसके साथ लगातार सिखाने पर बल देता था, उसके आकलन पर बल नहीं देता था। ये जो नई शिक्षा पद्धति आई, इसका सारा जोर आकलन पर हो गया। बल्कि आप कहें कि जिस समय परीक्षा पद्धति प्रारंभ की गई, उस समय तो सारा का सारा जोर पास और फेल करने पर, आप या तो पास हैं या फेल हैं। तो शिक्षा पद्धति के आप कहिए कि ढांचे के मूल में वो आकलन की प्रक्रिया, मूल्यांकन की प्रक्रिया या परीक्षा पद्धति आ गई और हर स्तर पर कोशिश ये की गई कि जो भी पाठ्यक्रम पढ़ाया जा रहा है, जिस भी पाठ्यचर्या से होकर विद्यार्थी गुजर रहे हैं, वो कितना समाज और दीन दुनिया से जुड़ा हुआ है, ये ध्यान दिया जाए या न दिया जाए, लेकिन जो भी पाठ्यक्रम में मौजूद है, जैसे कि हेनरी कितने हुए, कौन कब पैदा हुआ, कौन कब मर गया, इस इस बड़े भाई साहब कहानी में इसका उल्लेख है।
मेरे फेल होने पे मत जाओ, मेरे दर्जे में आओगे तो दांतों पसीना आ जाएगा जब एल्जेब्रा और ज्योमेट्री के लोहे के चने चबाने पड़ेंगे।
और इंग्लिस्तान का इतिहास याद करना पड़ेगा।
बादशाहों के नाम याद रखना आसान नहीं।
आठ आठ हेनरी हो गुजरे हैं।
अब कौन सा कांड किस हेनरी के समय में हुआ, क्या ये याद रख लेना आसान समझते हो?
हेनरी सातवें की जगह हेनरी आठवें लिखा, सारे नंबर गायब।
सफाचट।
ये महत्वपूर्ण नहीं है। यह रट लेने से कोई ना तो बहुत समझदार हो जाता है, ना कोई बहुत मूर्ख हो जाता है। लेकिन बड़े भाई साहब कहते हैं इस कहानी में कि बताओ कितने हेनरी हुए, इससे किसी को क्या मतलब है। और वो भी अपने राष्ट्र, अपने समाज, अपने परिवेश के लोगों के बारे में जानकारी दी जाए, वहाँ तक तो ठीक है, लेकिन जानकारी आप विश्व में जाकर इंग्लैंड में कहाँ क्या हुआ, और वो भी प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर आप जानकारी दे रहे हैं और उसको रट कर विद्यार्थियों को लिखना है। इसीलिए भाई साहब जो है कॉपी में वो बार-बार लिखते रहते हैं, पन्ने का पन्ना रंगते हैं और तनाव से होकर गुजरते हैं। तो आप ये कहिए कि जो उस समय की शिक्षा व्यवस्था थी और औपनिवेशिक शिक्षा व्यवस्था की जो सच्चाई थी, प्रेमचंद ने उसको पहचाना और पहचान कर उसकी अभिव्यक्ति बड़े भाई साहब कहानी में दी है। इसलिए बड़े भाई साहब कहानी महत्वपूर्ण है और वो सिर्फ परीक्षा पद्धति या परीक्षा की समस्याओं की ओर ही इस कहानी के माध्यम से नहीं जाते हैं, बल्कि आप कहिए कि दो कदम आगे बढ़कर हमारी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए इसका भी संकेत देते चलते हैं। अगर मैं इस किताब से जो परीक्षा पद्धति के बारे में लिखा गया है कुछ पंक्तियां पढ़ दूं तो मुझे लगता है कि बातें और भी स्पष्ट होंगी। इसमें आप देखें कि इस कहानी में बड़े भाई साहब कहते हैं कि महज इम्तिहान पास कर लेना कोई चीज़ नहीं, असल चीज़ है बुद्धि का विकास। जो कुछ पढ़ो उसका अभिप्राय समझो। अब ये अगर बड़े भाई साहब कह रहे हैं तो समझिए कि प्रेमचंद ही कह रहे हैं।
और इस कहानी की प्रासंगिकता देखिए कि इन्हीं बातों का जिक्र एनसीएफ में भी हमने इतने वर्षों के बाद की।
जी जी, आज हम एनईपी के माध्यम से जो हमारी नई शिक्षा नीति है उसमें भी 360 डिग्री असेसमेंट की बात कर रहे हैं। आज भी हम लोग अनुभव आधारित शिक्षण की बात करते हैं, आज भी हम लोग एक्सपीरियंशियल लर्निंग की बात करते हैं, आज भी हम लोग खेल-खेल में सीखने की बात करते हैं। तो जिन बातों का उल्लेख हम अब कर रहे हैं, प्रेमचंद ने उसी समय पहचान लिया था और पहचान कर उन्होंने अपनी इस कहानी में उसको अभिव्यक्त भी किया है और उसके मर्म पर चोट भी किया है। आगे देखिए, वो लिखते हैं गणित विषय की ओर संकेत करते हुए कि गणित विषय में क्या हुआ करता है। बड़े भाई साहब कह रहे हैं, और ज्योमेट्री तो बस खुदा ही पनाह, आ बा जा की जगह आ जा बा लिख दिया और सारे नंबर कट गए। कोई इन निर्दयी मुम्तहिनों से नहीं पूछता कि आखिर आ बा जा और आ जा बा में क्या फर्क है।
और व्यर्थ की बात के लिए क्यों छात्रों का खून करते हो? दाल भात रोटी खाई या भात दाल रोटी खाई, इसमें क्या रखा है? मगर इन परीक्षकों को क्या परवाह? वह तो वही देखते हैं जो पुस्तक में लिखा है। चाहते हैं कि लड़के अक्षर अक्षर रट डालें और इसी रटंत का नाम शिक्षा रख छोड़ा है। और आखिर इन बेसिर पैर की बातों को पढ़ने से क्या फ़ायदा? तो अब आप देखें कि जिस रटंत का विरोध अब हम कर रहे हैं कि रटंत से कुछ भी हासिल नहीं होता, समझ पर काम करना चाहिए कि व्यक्ति में वो कौशल आए, उसकी समझ विकसित हो कि वैसी ही स्थिति उत्पन्न होने पर उन कौशलों का उपयोग कर वह अपना कार्य कर पाए। तो प्रेमचंद उसी समय इसकी ओर संकेत करते हैं। यही नहीं, प्रेमचंद जिन दुख दर्द की चर्चा उस समय अपनी रचनाओं में करते हैं, उनमें से भी बहुत सारे दुख दर्द आज भी मौजूद हैं। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि प्रेमचंद आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं। ये होता है समय से आगे चलना।
कालजयी होना जिसको हम बोलते हैं।
जी जी, जिसका उल्लेख हम कर रहे थे कि मसाल दिखाते हुए आगे आगे चलना, तो उसी समय उन्होंने वो मसाल जला दी थी।
इस कहानी का मूल विषय क्या है बड़े भाई साहब कहानी का?
आ, ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है और विद्यार्थी शिक्षक पढ़ते पढ़ाते हुए इससे रूबरू जरूर होते हैं। देखिए, बड़े भाई साहब प्रथम दृष्टिया देखने से तो ऐसी कहानी लगती है जो औपनिवेशिक शिक्षा व्यवस्था की समस्याओं का उल्लेख करती है, परंतु यह सिर्फ औपनिवेशिक शिक्षा व्यवस्था के बारे में ही नहीं है, इससे आगे बढ़कर यह इस बात की ओर भी उल्लेख करती है यह कहानी कि हमारा भविष्य का पठन पाठन कैसा होना चाहिए। जो खेल खेल में सीखने की बात है उसकी ओर भी संकेत है। और एक और बात आप देखेंगे इस कहानी में कि बड़े भाई साहब के ऊपर अतिरिक्त जिम्मेदारी है। खुद पढ़ने की जिम्मेदारी तो है ही, छोटे भाई के लिए भी आदर्श बनकर खड़े होने की जिम्मेदारी है। और जैसे ही आप पर किसी आदर्श की जिम्मेदारी आती है, आप तनावग्रस्त हो जाते हैं उस अतिरिक्त बोझ से। तो बड़े भाई साहब अपनी पढ़ाई तो करते ही हैं, अपने छोटे भाई के अतिरिक्त बोझ से भी ग्रसित हैं और साथ ही साथ परीक्षा में पास होकर अगली कक्षा में जाने की जिम्मेदारी।
तो ये इन सारी परिस्थितियों से जो तनाव सृजित हो रहा है, उस तनाव के कारण बड़े भाई साहब का जो की जो लर्निंग है, जो सीखना है, वो बिल्कुल प्रभावित हो रही है। और यही कारण है कि खेलते कूदते छोटा भाई प्रथम आ जा रहा है और बड़ा भाई उसी कक्षा में बार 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 मौजूद रह रहा है और अपने तनाव से जूझता हुआ वो किसी तरह पढ़कर उस संकट से आगे निकलने की कोशिश कर रहा है। तो उस तनाव की ओर भी संकेत है कि जिस परीक्षा व्यवस्था के कारण हम अपने विद्यार्थियों पर सृजित कर रहे हैं, और आप देखते हैं कि कई विद्यार्थी तो इस तनाव में आत्महत्या तक कर लेते हैं। तो परीक्षा का जो दबाव और तनाव है, उससे कैसे हमारे बच्चों के लिए का जो के जो सीखने की प्रक्रिया है वो प्रभावित हो रही है, उसका भी संकेत और उल्लेख आपको इस कहानी में मिल जाएगा। साथ ही साथ उस समय और समाज के बारे में तो जानकारी मिलेगी ही मिलेगी। तो इस कहानी को मुख्य रूप से आप इस दृष्टिकोण से देख सकते हैं।
यह कहानी को आप भाषा की दृष्टि से कैसे देखते हैं? खासकर अभी आपने जैसे जिक्र किया कि जो छोटे भाई का जो बड़े भाई का को एक आदर्श की तरह वो देखते थे, तो क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि प्रेमचंद भी ये जो आदर्श और यथार्थ का द्वंद्व है वो इस इस कहानी में भी झलक रहा हो?
जी। जी जी। देखिए, प्रेमचंद को लेकर आदर्श और यथार्थ के द्वंद्व का उल्लेख तो किया ही जाता है। अपने प्रारंभिक समय में आदर्शवादी रचनाकार माने जाते थे, बाद में धीरे धीरे वो यथार्थ की ओर झुकते चले गए और कफन, पूस की रात जैसी कहानी भी लिख गए।
नमक का दारोगा या इस तरह की कहानी।
परंतु मुझे लगता है कि सिर्फ आदर्श और यथार्थ की दृष्टि से आप प्रेमचंद का मूल्यांकन नहीं कर सकते। जहाँ पर आदर्श है वहाँ पर भी यथार्थ है, और जहाँ यथार्थ है वहाँ पर कई बार वो मानवीयता का पहलू छोड़ते नहीं। तो प्रेमचंद की रचनाओं के मूल में उनकी मानवीयता है, एक बात। दूसरी बात ये कि चूंकि मूल में मानवीयता है, इसलिए समाज में उपेक्षित, पीड़ित, सबसे कमजोर व्यक्ति के प्रति वो आकर्षित होते हैं और उसके साथ खड़े हो जाते हैं। जैसे आप देखिए कि ईदगाह कहानी में हामिद है, उसके माँ और पिता दोनों गुजर गए, गरीबी अलग है और हालत यह है कि वह ईद भी न मना सके। बाकी बच्चों के साथ वो मेला घूमने जाता है और सभी लोग पैसा खर्च करके अलग-अलग खिलौने खरीदते हैं और वो खरीदता है चिमटा अपनी दादी के लिए। और प्रेमचंद जो सबसे सशक्त पात्र जिसको बनाते हैं उस पूरे विमर्श में, वो हामिद होता है। और हामिद और उसका चिमटा पूरे उस बाजार व्यवस्था के प्रलोभन के खिलाफ खड़ा हो जाता है और सबसे मजबूत खिलौना बनकर कोई उभरता है तो वो चिमटा है। आप कहीं भी चले जाएं, कहीं वो हामिद के साथ, कहीं बड़े भाई साहब के साथ, कहीं आप होरी के साथ उनको देखेंगे, तो जो भी प्रताड़ित, शोषित, पीड़ित व्यक्ति है उसके साथ प्रेमचंद खड़े हो जाते हैं और उसके मूल में कहीं ना कहीं मानवीयता है। वो समाज को एक और बेहतर मानवीय समाज बनाने की कोशिश कर रहे थे और उसी दिशा में उनके सारे प्रयास मौजूद थे। उनका उद्देश्य यह नहीं था कि वो बहुत बड़े रचनाकार बन जाएं, उनका उद्देश्य मानवीयता के पक्ष में है, इसलिए उनको जनता के पास, लोगों के पास पहुंचना था। और इसलिए जो आप भाषा की बात कर रहे थे, उनकी भाषा भी सहज और बोलचाल की भाषा है। आप देखेंगे कि उनकी कहानियों में दुनिया भर के जुमले, मुहावरे और लोकोक्तियां मिलेंगे। मैं बड़े भाई साहब कहानी को ही उठा लूं तो कम से कम 20-25 मुहावरे और जुमले आपको इन कहानी में ही मिल जाएंगे। उदाहरण के लिए मैं आ, आ, कुछ
और जबकि उनको उन्होंने अपनी कहानी यात्रा शुरू की थी उर्दू में लिखने से,
जी। जी जी तो कुछ मुहावरों का उल्लेख मैं यहाँ जो बड़े भाई साहब कहानी में मौजूद है, जैसे छोटा मुंह बड़ी बात, आप देखिए, प्राण सूख जाना, ऐरा गैरा नत्थू खैरा, तीर मारना, जले पर नमक छिड़कना। आप एक कहानी में देखिए, अंधे के हाथ बटेर लगना, लोहे के चने चबाना, दांतों पसीना आना। तो अगर आपको मुहावरा और लोकोक्ति के बारे में जानकारी लेनी है तो आप प्रेमचंद की कहानियां पढ़ जाइए, आपको सारी जानकारी वहां मिल जाएगी और अर्थ लगाने की भी जरूरत नहीं है, कहानी के संदर्भ में ही आप इनके अर्थ से रूबरू हो जाएंगे, समझ जाएंगे। तो भाषा की दृष्टि से ये संस्कृतनिष्ठ नहीं है, बल्कि उर्दू के करीब हैं और बोलचाल की भाषा में लिखते हैं, बोलते हैं। इसीलिए ये लोकोक्तियों का इस्तेमाल, मुहावरों का इस्तेमाल, लोक प्रचलित जुमलों का इस्तेमाल करते हैं। इनका उद्देश्य है लोगों तक पहुंचना, इसलिए लोगों की भाषा में बात करना ये पसंद करते हैं प्रेमचंद। तो अगर आप भाषाई दृष्टि से देखें तो प्रेमचंद अद्वितीय हैं और हिंदी भाषा और साहित्य को भविष्य में जिस दिशा की ओर बढ़ना था उसका संकेत सबसे पहले किसी ने दिया तो मुझे लगता है प्रेमचंद हैं। और भविष्य में लोगों ने कोशिश भी की कि प्रेमचंद के बनाए हुए राह पर ही भाषाई दृष्टि से आगे बढ़ें। इतने महत्वपूर्ण रचनाकार वो हो गए कि उनसे पहले और उनके बाद की कहानियों के आधार पर विभाजन होने लगा कि प्रेमचंद पूर्व कहानी, प्रेमचंद के बाद की कहानी। अब ये बाल मनोविज्ञान को समझने वाले अद्वितीय रचनाकार हैं। जबकि और साहित्यकार बड़े लोगों की कहानियां लिखते थे तो ऐसे दुर्लभ लोगों में से एक हैं प्रेमचंद, जो बच्चों के मनोविज्ञान को समझते हुए ईदगाह जैसी कहानी लिखते हैं, बड़े भाई साहब जैसी कहानी लिखते हैं।
बच्चों के लिए।
और जब लिखते हैं तो ऐसा लगता है कि सचमुच में कोई बच्चा ही संवाद बोल रहा हो।
इस तरह अंग्रेजी पढ़ोगे तो जिंदगी भर पढ़ते रहोगे और हर्फ ना आएगा।
अंग्रेज़ी पढ़ना कोई हँसी खेल नहीं कि जो चाहे पढ़ ले, वरना ऐरा गैरा नत्थू खैरा सभी अंग्रेज़ी के विद्वान हो जाते।
यहाँ रात दिन आँखें फोड़नी पड़ती है और खून जलाना पड़ता है, तब कहीं जाके ये विद्या आती है।
और आती क्या है? हाँ कहने के लिए आ जाती है। बड़े से बड़ा विद्वान शुद्ध अंग्रेज़ी लिख नहीं सकता। बोलना बिल्कुल दूर रहा।
और मैं कहता हूँ इतने गूँगा हूँ तो मुझे देख
बड़े भाई साहब जब बोलते हैं तो लगता है कि सचमुच उस समय का कोई विद्यार्थी ही जो पीड़ित हो शिक्षा व्यवस्था में वह दुखी होकर बोल रहा है।
ये तुम्हारी आँखों का कसूर है।
ये तुम्हारी बुद्धि का कसूर है।
इतने मेले और तमाशे होते हैं, कभी तुमने मुझे वहाँ देखने जाते देखा है?
रोज ही क्रिकेट और हॉकी के मैच होते हैं। मैं पास नहीं फटकता, हमेशा पढ़ता रहता हूँ।
उस पर भी एक ही दर्जे में दो दो तीन तीन साल पढ़ा रहता हूँ।
हामिद जब बोलता है तो सचमुच में लगता है कि कोई छोटा बालक बोल रहा।
जरा अपनी भिस्ती ज़मीन पर गिरा दो। सारी पसलियाँ चूर चूर हो जाए बच्चों की। तो ये चिमटा कोई खिलौना है? अबे खिलौना क्यों नहीं है? अभी कंधे पे रखा बंदूक हो गई। हाथ में लिया तो फकीरों का चिमटा हो गया। चाहूँ तो इनसे मंजीरे का भी काम ले सकता हूँ।
वह जब तर्क करता है तो ऐसे लगता है जैसे कोई बड़ा व्यक्ति नहीं, आमतौर पर जब बड़े लोग लिखते हैं तो बच्चों की भाषा से दूर हो जाते हैं।
का बाल विवाह का नहीं कर सकता।
पर प्रेमचंद
मेरा बहादुर शेर है चिमटा।
एक ऐसे रचनाकार हैं जो विश्व को समझते हैं। आज के ज़माने में देखिए, ये गूगल का समय है, आप कुछ भी सर्च करेंगे तुरंत जानकारी मिल जाएगी, लेकिन प्रेमचंद के ज़माने में विश्व व्यवस्था को जानना समझना एक अनोखी बात थी। तो प्रेमचंद विश्व व्यवस्था को जानते समझते थे, सारी जानकारी उनको थी, अनुभव थे, लेकिन जब वो लिखते थे तो ज्ञान की सहजता की ओर बढ़ते थे। ज्ञान होना एक अलग बात है और उसको सहज रूप से अभिव्यक्त करना अलग बात। तो चूँकि वो सहज रूप से अपनी बात कहते थे, इसीलिए वो इतने बड़े कहानीकार हैं, इतने बड़े रचनाकार हैं। और इसीलिए कहानी कला की दृष्टि से भी अगर आप प्रेमचंद का आकलन और मूल्यांकन करेंगे कि बड़े भाई साहब कहानी को हम कहानी कला की दृष्टि से देखें, तो आप महसूस करेंगे कि भाषाई दृष्टि से यह कहानी अद्वितीय है। भाषा ही नहीं, जैसे कहानी कला में कुछ बिंदु होते हैं, कथोपकथन जिसको संवाद कहते हैं, कथानक कहानी जिसको आप कहते हैं वो, इन सब के अलावा एक आप कहानी को धीरे-धीरे आगे बढ़ाते हुए उसकी ऊंचाई तक ले जाते हैं और फिर नाटकीयता के साथ उसको आप अंत की ओर लेकर बढ़ते हैं। तो आपको इस कहानी में नाटकीयता मिलेगी। मैं शैली में लिखी गई ये कहानी संवाद आधारित है, तो संवाद ऐसे मिलेंगे आपको जैसे सचमुच में वो चरित्र ही बोल रहा हो, वो पात्र ही बोल रहा हो। कथानक की दृष्टि से भी एक कहानी है, एक प्लॉट है, और संवाद के मामले में तो अद्वितीय है ही है। भाषाई दृष्टि से तो हमारी बात हो ही चुकी है कि प्रेमचंद ऐसे रचनाकार हैं जिन्होंने हिंदी को बनाने का कार्य किया है। हिंदी जब अपने प्रारंभिक दौर में अलग अलग तरह की के विस्तार में गई हुई थी, उस समय उन्होंने हिंदी के लिए एक दिशा तैयार की और उसी दिशा की ओर भविष्य में हिंदी आगे बढ़ी। तो आप भाषा की दृष्टि से देख लें, कथानक की दृष्टि से देख लें, कथोपकथन की दृष्टि से देख लें, नाटकीयता, जिज्ञासा, कल्पना की दृष्टि से देख लें, हर दृष्टि से आपको यह कहानी अद्वितीय मिलेगी। और यही कारण है कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से लेकर हर कोई जो नाटक के क्षेत्र में अपना हाथ आजमाना चाहता है, वो बड़े भाई साहब कहानी का मंचन जरूर करता है। और हमने भी बड़े भाई साहब कहानी को रिकॉर्ड किया है और मैं चाहूँगा कि आप जो भी इस चर्चा को सुने और समझें, विद्यार्थी और शिक्षक, वो पहले उस नाटक को ज़रूर देख लें।
हमने भी किया है।
आप उस नाटक को देखने के बाद जब इस चर्चा को सुनेंगे तो और भी बेहतर तरीके से बड़े भाई साहब कहानी को समझ पाएंगे।
अंत में जो चीज़ हमारे लिए रेलिवेंट है इस पूरे चर्चा के संदर्भ में कि बड़े भाई साहब को पढ़ते पढ़ाते समय इनमें किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए।
जी जी, मतलब कि शिक्षा शास्त्रीय दृष्टि से इस कहानी को कैसे पढ़ें और पढ़ाएं। तो देखिए, किसी भी कहानी को या साहित्य की किसी विधा को पढ़ने का एक ही तरीका है कि जो उसकी सबसे बहुत बड़ी खूबी है, उसी खूबी को आप सीधे-सीधे सबसे पहले सामने रखें। जैसे कि कहानी में कहना सबसे महत्वपूर्ण है, तो सबसे पहले कहानी सुनने और सुनाने दीजिए। आप पहले कहानी सुन लीजिए, सुना लीजिए, फिर प्रेमचंद के बारे में आप खुद ही उत्सुक होंगे कि ये कौन व्यक्ति है, जरा इसके बारे में जानकारी प्राप्त करूं। तो पहले कहानी को सुनाएं, सुने और कहानी सुनने सुनाने के बाद जिन बातों की चर्चा की गई कि मुख्य विषय वस्तु क्या है, इस आधार पर आप अपने विद्यार्थियों से रूबरू हों, इंटरेक्ट करें, विमर्श करें। और पढ़ाने का सबसे बेहतर तरीका है कि टेक्स्ट सामने रखते हुए, पाठ सामने रखते हुए आप अपने विद्यार्थियों को उसमें शामिल करें, जिसको कि विद्वान लोग कहते हैं इंगेज करना। तो जैसे ही आप उसमें इंगेज करेंगे, शामिल करेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, तो बहुत सारी चीज़ें सामने आने लगेंगी। और बातचीत करते हुए आप उस कहानी के मर्म तक पहुँचें और फिर भाषाई दृष्टि से, कहानी कला की दृष्टि से, लोकोक्ति मुहावरा की दृष्टि से या प्रश्न उत्तर लिखने की दृष्टि से आप इसको समझें और समझाएं, ताकि ऐसी और किसी भी कहानी को आप समझ सकें और विश्लेषित कर सकें।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर नीलकंठ, आपने काफ़ी विस्तार से कहानी की मूलभूत बातों को हमारे सामने रखा है। मुझे विश्वास है कि कक्षा दस के शिक्षार्थी इस चर्चा से ज़रूर लाभान्वित होंगे।
मैं चाहूँगा कि सभी विद्यार्थी इस कहानी के प्रति अपनी समझदारी को अपनी भाषा में लिखें और स्कूल की पत्र पत्रिकाओं में छापने के लिए ज़रूर भेजें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आभार।